नमस्कार दोस्तों भमतो एजुकेशन के इस चैरे टेवल प्रोग्राम में आपका स्वागत है दोस्तों ये जो घटना चकर का GS पोइंटर आता है उसको मैं केवल आवाज दे रहा हूँ और इसके माध्यम से बाइलोजी की सिरिंखला को आगे बढ़ाते हुए इस वीडियो में मैं क्लासिफिकेशन के वारे में अध्यन करने जा रहे हैं दोस्तों क्लासिफिकेशन यानि वर्गिकी से संबंदित किसी परकार का आपको अगर डौट होता है तो आप कॉमेंट के माध्यम से हमसे सेर कर सकते हैं दोस्टों आईए शुरुआत करते हैं घटना चक्र जीयस पॉइंटर का क्लासिफिकेशन वाला जो यूनिट है चाप्टर है उसको दोस्तों यहाँ पे पॉइंट के माध्यम से दिया हुआ है पहला पॉइंट है कि जीब बिग्यानिकों ने पादप जगत और प्रानी जगत की जातियों को बहुत बरी संख्या में ग्यात किया है, ढूंड निकाला है और पहचान भी लिया है संख्या की दृष्टी से अभ तक ढुंडे हुए और पहचान हुए जीबों में सब से अधिक संख्या किसकी है तो वह है कीटों की अगला point assertion यानि कथन और region यानि कारण के रूम में दिया हुआ है कथन यहाँ पे है अमीबा विभंजन द्वड़ा जनन करता है जबकि कारण है सभी एक को सिकिये जीब अलेंगिक बीधियों से जनन करते है इसका उत्तर दोनों सही है और इसका असपश्टी करन भी सही है यानि A और R कथन और कारण दोनों सही है और कारण जो है सरसन यानि कथन का सही असपश्टी करन भी है अगला point है गर्म रुधीर वाले जन्तु वे होते हैं जो अपने सरीर के ताप करम को क्या करते हैं हमेशा एक सा बनाए रखते हैं अगला point सही कथन दिया हुआ है गोल किर्मी में कोई परी संचरं तंत्र नहीं होता है बिल्कुल सही बात है फिर इसी में यह point है और इस्थिल मचलियों में वाता से आमतोर से विद्यमान होता है तथा उपास्थी संचरं मचलियों में निशेचन आंत्रिक होता है बिल्कुल सही बात है चलिए अगला point अस्थार फिस, सा फिस, पाइप फिस तथा गिटार फिस में से वह है जो मचली नहीं है तो अस्थार फिस क्या है? मचली नहीं है अगला point है रजट मीन, क्रे फिस, जेली फिस तथा कैट फिस में से वह जो बास्तविक मचली है तो बास्तविक मचली कौन होता है? अगला point है स्टार फिस, जेली फिस, डॉग फिस तथा समूंदरी घोरे में से वह जो बास्तविक रूप से मचली है तो उत्तर है समुंद्री घोरा यह क्या है बास्तविक रूप से मचली है अगला पॉइंट है सबसे बड़ा अस्तन पाई है तो वेल मचली सबसे बड़ा अस्तन पाई होता है अगला पॉइंट है वेल प्रानी होता है क्या होता है अस्तन पाई वर्ग का अगला पॉइंट है सार्क, इसकेविद, आक्टोपस तथा वेल में से अस्तन पाई है क्या है वेल अगला पॉइंट है फीन बैक वेल, ब्लू वेल, एस्पर्म वेल तथा हम्प बैक वेल परजातियों में से दांत वाली वेलों में विसालतम होता है तो एस्पर्म वेल डात वाली प्रानी में सबसे बड़ा होता है अगला पॉइंट है एकीड़ना कंगारू से ही तथा वेल में से वह जो अंडा देता है तो कौन अंडा देता है जबकि सिधा बच्चा नहीं देता है तो वह है एकीड़ना सिधा अंडा ही देता है बच्चा नहीं अगला पॉइंट है उरने वाला अस्तन पाई है कौन है चमगादर अगला पॉइंट है उरने बाले जीवों में से वह जो पक्छी वर्ग में नहीं आता है उत्तर होगा चमगादर अगला पॉइंट समुंदरी गाई, समुंदरी घोरा, समुंदरी सिंग में से अस्थन धारी है तो समुंदरी गाई और समुंदरी सिंग दोनों के दोनों अस्थन धारी है अगला पॉइंट है डालफिन को बरगी किरित किया जाता है किसके अंतरगत अस्तनी में, ठीक, अगला पॉइंट है, सील होता है, क्या होता है, एक अस्तन पाई, अगला पॉइंट है, एंफीबिया बताता है, क्या बताता है, जल एवम अस्तल दोनों पर ही रह सकने वाले पसुओं को अर्था, वे जिक जो जल एवम अस्तल दोनों पर जिंदा रह सकता उसी को कहते हैं अम्फिरिया एगला पॉइंट है वह गुन जो मनुष को अन सभी बानर गुनों से अलग करता है कौन है जानने की इक्षा परकट करना ही मनुष को बानर जैसे गुनों से प्रिथक करता है एगला पॉइंट है गीबन गोरिला लंगूर तथा ओरंग उटान मे से कफी नहीं है तो लंगूर क्या है यह कफी नहीं होता है अगला पॉइंट मानव सद्रिस लगुतम कफी है तो गीवन मानव सद्रिस लगुतम कफी है अगला पॉइंट गाई बकरी भेर तथा हीरन में से नील गाई आती है तो नील गाई हीरन कुल में आती है अगला पॉइ है तो एसके विड क्या है और कसे रुकी सबसे बढ़ा होता है अगला पॉइंट केकरा बरूथी बिच्छू तथा मकरी में से वह जीब जो अन तीन जीबों के बर्ग का नहीं है तो केकरा क्या है इन सबों से अलग है अगला पॉइंट वाइट लेग हर्म एक किसम है किसका कीक और माइट बास्ता में होता है क्या होता है मकरी वनसी अगला पॉइंट जुगनू होता है एक क्या होता है कीट होता है जुगनू जो रात को चमकती रहता है अगला पॉइंट खटमल मकरी घरेलू मक्षी तथा मच्छर में से वह जो कीट नहीं है तो मकरी क्या है एक की अगला पॉइंट मकरी कीट से भिन्न होता है क्योंकि मकरी में पाई जाती है क्या आठ टांगे मकरी में पाई जाती है इसी कारण मकरी कीट से भिन्न होता है अगला पॉइंट तितली तिलचक्टा मच्छर तथा मकरी में कीट नहीं है तो कौन कीट नहीं है मकरी कीट नहीं है अगला पॉइंट वह ग्रूप जिसके जन्तु प्राय रात्री चल यानि नोक्टे नल होता है तो कौन है वो मच्छर, चमगादर और उल्लू अगला पॉइंट है मच्छरों के बारे में निमलिखीत कसनों पर विचार करना है और यह बताना है कि कौन सा कथन सही है चल यह कथन हम परते हैं पहला कथन है केवल नर रक्त चूसता है तो यह गलत है केवल मादा रक्त चूसता है यह सही है मच्छर का जो मादा वाला जो प्रानी होता है वो मच्छर क्या करती है मादा मच्छर रक्त को चूसती है अगला पॉइंट है मादा पौधे का रस चूसती है ये गलत है मादा की अपेक्छा नर के डैन बरे होते है ये भी गलत है फिर अगला पॉइंट है पांचमा नर की अपेक्छा मादा के डैन बरे होते हैं तो यहाँ पे यह सही है तो यहाँ पे हम क्या देखे दो पॉइंट सही है पहला केवल मादा रख चूसती है यह सही है और दूसरा नर की अपेक्छा मादा के डैन बरे होते हैं तो यह मच्छर का कुन है इस इस्टता है चलिए अगला पॉइंट मोलाक उट जेवरा तथा यूरो मैस्टिक्स में से वह प्रानी जो अपनी आत में जल का संग्रहन कर लेता है तो उट क्या है उस अपनी आत में जल का संग्रहन कर लेता है अगला point है सरपों की विस गरंथियां की समांग है तो क्या है कसे रुकी प्रानियों की लार गरंथियों का चलिए अगला point देखते हैं साप के जहरीले विस दंत होते हैं जो रुपांतरित रूप है किसका तो जम्भी का दंत का रुपांतरित रूप है सापका जहरीला बिसदंद एगला पॉइंट चटान पर उगने वाले पादप कहलाते हैं क्या कहलाता है सैलोध भीद एगला पॉइंट है पैसन फलावर पादप घट पर्नी रात की रामी यानि नैट कुइन तथा फलेम ओफ दी फॉरेस्ट में से कीट हारी पादप है तो घट पर्नी क्या है ये कीट हारी पादप है एगला पॉइंट है घट पर्नी के अस्तंभ पत्ता अनुपर्न तथा पर्न विरित भागों में से वह जो घट में रुपांतरित होता है तो पत्ता जो है वो घट में रुपांत्रित हो जाता है यहाँ पे सही सुमेलित है यिस्ट, कैसीन, एलोवीरा और घट पढ़नी यिस्ट किनवर में जाएगा कैसीन, दुख्द प्रोटीन, एलोवीरा, आवर्त बीजी और घट पढ़नी प्रकास संसलेशन चलिए, अगला पॉइंट देखते है निपिन्थिस, खास यान, घट पढ़नी जिसको बोलते है नामक दुरलव एबम आपातिये पौधा पाया जाता है कहां? मेघाले में अगला पॉइंट, पौधे का वह भाई जिससे हल्दी प्राप्त होता है तो तनासे हम हल्दी प्राप्त करते है अगला पॉइंट है हल्दी के पौधे का खाने लाइक हिस्सा होता है क्या होता है? परकंद अगला पॉइंट है फलाओं का वह परकार जिसमें लीची को रखा जाता है और वह है क्या? डूप अगला पॉइंट है किसी यदी, किसी उभैलेंगी पुस्म में, पुमंग और जायंग अलग-अलग समय पर परिपक होता है तो इस तथ को कहते हैं, क्या कहते हैं, भिन, काल, परिवक्ता अगला पॉइंट है, आलू, सकरकंद, वंडा, तथा जिमी कंद, अधो, भूमी, उत्पादित, सबजियों में से एक रुपांत्रित जर है, तो क्या है सकरकंद? अगला पॉइंट है, गन्न, अधरक, आलू, तथा सकरकंद में से वह, जिसका संग्रह अंग तना नहीं है, तो क्या है सकरकंद? अगला पॉइंट है, सलजम, अधरक, गाजर, सकरकंद में से वह, जो तना है, तो कौन है? अधरक एक तना है देखिए यहाँ पे सही सुमेले थे एगला प्रकंद, अस्तंभ कंद, सल्क कंद, धनकंद तो प्रकंद जाएगा अदरक, अस्तंभ कंद जाएगा आलू, सल्क कंद मिलन होगा लहसुन से और धनकंद मिलाएंगे जीमी कंद सूरन से अगला पॉइंट है गाजर, सकरकंद, नारियल तथा आलू में से रुपांतरीत अस्तंब है तो क्या है आलू रुपांतरीत अस्तंब है अगला पॉइंट है आलू है एक क्या होता है आलू एक कंद होता है अगला पॉइंट है जैब उर्बरक प्रबाल मूल लाइकेन तथा कबक मूल में से वह जो कबकों और उच्चतर पादपों की जरों के बीच उपयोगी प्राकाडियक सहाचर्य है तो क्या है कबक मूलक अगला पॉइंट है फलिदार पादपों की जरों में उपस्थित गांठों में पाये जाने वाले नत्रजन इस्तरी करन जिवान है तो वह क्या है सहजी भी है अगला पॉइंट है मतर पodha होता है क्या होता एक साक अगला पॉइंट है तना काट आमतोर से परियोग किया जाता है तो कैसे परियोग करता है गन्ना परवर्धन के लिए हम तना काट आमतोर से परियोग करते हैं मतलब कहने का मतलब क्या है गन्ना को काट करके उसका विकास करवाया जाता है खेत में रूपा जाता है अगला पॉइंट है लॉंग क्या होता है बंद कलियां होता है अगला पॉइंट है जीरा लॉंग काली मिर्च तथा हल्दी में से वह जो पुस्प कली का होता है तो कौन होता है लॉंग अगला पॉइंट है लॉंग प्राप्त होता है किस से सुष्क पुस्प कली से लॉंग रात होता है अगला पॉइंट है और सही सुमेलित है अधरक केसर अफिम और सन देखिए अधरक मिलेगा रेजों से केसर मिलेगा पुस्व की वर्ति का एवं वर्ति काग्र से अफिम मिलेगा अफिम की डूडी से डूडी से और सन मिलेगा तना से अगला पॉइंट है यहाँ केसर होता है सुखा मिस्रन किसका केसर सुखा मिस्रन होता है फूल के बीज बनाने वाले भागों का केसर सुखा मिस्रन होता है अगला पॉइंट सही सुमेली था है यहाँ पे अदरक, प्याज, आलू और नारियल अदरक मिलेगा प्रकंद से प्याज मिलेगा मांसल पर्न से आलू मिलेगा रुपांतरित तना से और नारियल मिलेगा भुरुन पोस्त अगला पॉइंट है तना, वीज, जर तथा फल में से आलू खाने योग भाग होता है किसका आलू खाने भाग योग होता है तना का अगला पॉइंट है आलू, मूली, भिंदी तथा सकरकंद में से एक फल है तो क्या है भिंदी एक फल के अंतर गताता है ठीक ना अगला पॉइंट है पादप कली होता है एक भूरोनिय टहनी पादप अगला पॉइंट है करक प्राप्त होता है किस से करक प्राप्त होता है कवय कर्स सूबर नामक पेर से करक प्राप्त होता है अगला पॉइंट है लहसन की अभी लाक्षनिक गंध का कारण है तो सलफर योगिक क्या होता है लहसन में गंध का कारण मनता है अगला पॉइंट है प्याजों के छिलके उतारने पर आंसु आते हैं क्योंकि प्याज निस्कासित करता है क्या निस्कासित करता है कौन सा अमल तो सलफेनिक अमल प्याज निकलता है और यही करण है कि करते हैं तो आज से आंसु आ जाता है अगला पैंट है जीवन चक्र की दृष्टि से पाउधे का सबसे महत पुर्ण अंग होता है आगला पैंट है मिर्च की तिक्षणता का कारण है तो कैफ से सि नामक जो उपस्थिती उसमें होता है केमिकल्स कारण मिर्च की तीखा पन होता है अगला point है लाल मिर्च तीखी होती है क्योंकि उसमें उपस्थित होता है कैफियसीन ही रहता है इसी करण लाल मिर्च जिदो है वो तीखा होता है अगला point है रेसम का कीरा यानि सिल्क वार्म अपने जीवन चक्र के जिस चरन में वानिजिक तंतु यानि फैवर ओफ कॉमर्स पैदा करता है वो है क्या है कोसित यानि पूपा है अगला point है रेसम कीट जिस पर पनपता है वो है मतलब रेसम कीट कहां पनपता है सहतूत की पत्मों पर अगला point है कुनैन जो मलेरिया के लिए एक परमुख आउसद है वह पराप्त होता है कहां से आविर्त बीजी पादप से अगला point है मलेरिया रोग की परभावी आउसद ही कुनैन का निसकर्षन किया जाता है कहां से सिनकुना की छाल से अगला point है मलेरिया निदान हेतू आर्टी थर नाम की आउसद ही प्राप्त होता है कहां से वीजिय पादव से आर्ती थर नाम की औसद मलेरिया निदान अगला पॉइंट है सिनकोना की छाल से प्राप्त औसधी को मलेरिया के उप्चार के लिए प्रयूक्ट किया जाता है जिस कृतिम औसधी ने इस प्राक्रतिक उत्पाद को परती अस्थापित क्या हुआ है क्लोरो क्वीन क्लोरो क्वीन क्या है सिनकोना की छाल से जो औसधी प्राप्त होता है उसका मलेरिया के लिए उप्योग किया जाता है और इस औसधी को प्राक्रतिक रूप से किया क्या हटा करके क्लोरो क्वीन नाम का अभी जो दबाई है वो उप्योग में लाया जाता है अ तो क्या है, डाइटम का महतु यहां पर है। मिर्तियो का पता लगाने के लिए। अगला point है, सहतूत का फल है। क्या है, सोरोसिस सहतूत का फल है। अगला point है, सण, पठसन, जूट तथा कपास में से वह जो पौधatti के तने का उत्फाद नहीं है। तो कपास पौधे के तने का उत्पाद नहीं है अगला पॉइंट है लेग हीमो गलोवीन पाई जाती है कहां पे लेग यूम मुल गरंथियों में लेग हीमो गलोवीन पाई जाती है अगला पॉइंट है बौना गेहू, संकर मक्का, ट्रीटी केल तथा सोयाबीन में से वह जो मानव निर्वीत धान है तथा प्राकिर्तिक में नहीं पाया जाता है तो ट्रीटी केल क्या है मानव निर्वीत धान है और यह प्राकिर्तिक में नहीं पाया जाता है अगला पॉइंट है काई नौला नामक कर काई नौला मानव उप्योग के लिए उगाई गई विशिष्ट पड़कार की तिलहन सरसों यानि ओयल सीड मस्टर्ड की किसमों को निर्दिष्ट करता है इन किसमों की मुख विशेष्टा यह है कि क्या है मुख विशेष्टा इसके तेल में इरुसिक अमल की बहुत अलप मात्रा होती है किसमें काई नौला मानव उप्योग के लिए उगाई गई तिलहन सरसों यानि ओयल सीड में चली आगला पॉयंट सुख्श्म जीवानू यानि बैक्टेरिया को देखा जा सकता है कैसे कमपाउंड की खुर्द वीम द्वारा्ılar क्या करते हैं बैक्टेरिया को पेख सकते हैं अगला पॉयंट असपांजी टीसू यानि असपांजी उत्त तक एक ऐसा गंभीर समस्या है जिसके कारण आम की जिस परजाती का निर्यात को परफावित हो रहा है वह है अलफखांसो अगला पॉइंट कथन आव कारण के रूम में दिया हुआ है कथन है यहाँ पे कुछ जिबानू अपना भोजन संसलेशित कर सकता है बिल्कुल सही वात है कारण है यहाँ पे इन जिबानियों में हरा पवधा जो हरित लवक कहलाता है पाया जाता है नहीं यह गलत है अगला प पॉइंट है यह बनस्पती वह जानवर की सीमा रेखा पर होता है यह भी गलत है और सी पॉइंट है यह फूल देने वाली वह फूल ना देने वाली बनस्पती की सीमा रेखा पर होता है तो यह भी गलत है तो कुल मिलाके सुक्छ मजिवानियों यानि बैक्टेरिया के बार है और कारण है इसका मिर्दा का उच्छ तापमांद जर विकास को प्रोसाहित करता है नहीं मरुस्थलिये पौधों का जरतंत इसलिए काफी लंबा होता है कि वो जमीन के अंदर जाकर के नमी को सूंख सके तो इस परकार एक कथन सही हुआ और आरगरत हुआ चलिए अगला प अस्थल में फ्री एटो फाइट्स मिलते हैं यानि ऐसे पादव जिन में लंबी 20-30 फिस मुसलाज जर होता है वो 20-30 फिट उसका जर लंबा होता है जमीन के अंदर अगला पॉइंट है सुस्क जलवायू के भली भाती अनुकूलित पेर पौधों को कहते हैं क्या कहते हैं म फाइट फिर अगला पॉइंट है और यहां पे निमलिखित कथनों पर विचार करना है और यह बताना है कि इन में से कौन सा कथन सत्त है पहला पॉइंट है जेली रूदन का कारण अमल की अधीकता है बिल्कुल सही बात है दूसरा है कथन गन्ने के लिए सरवाधिक अनुक यह गलत है चौथा पॉइंट है सुसुपता अवस्था तोरने वाला हार्मोन साइटो कैनीन है तो यह भी सही है तो कुल मिला के यहां पे एक और चार जो आप्सन है वह सही है अगला बात करते हैं पॉइंट का तो एपिफाइट वे पौधा है जो अन पौध्वे पर निर चत्र होता है पिरत्वी का वहां पे यह एपिफाइट और लियना पाया जाता है तो मुखरूप से यह क्या होता है लता है अब लंबन के लिए क्या करता है तो अन पौधा पर यह निर्वर रहता है चलिए अगला पॉइंट देखते हैं जल की अधिक्तम मात्रा जिसकी पौधों को है ग्रोफाइट करते हैं चलिए अगला पॉइंट है पौधों द्वारा ली गई विकर्ण उर्जा का परिमाप जल का प्रकास यह अब घटन होता है अगला पॉइंट है सही सुमेल करना है यहां पे सवजीबी है पर जीवी है मृत पोसी है तो स्वजीबी जो आर्कियो वैक्टिरिया के एक समोह को उत्पादन के लिए परियोग में लाया जाता है किसको तो मिठेन को अगला पॉइंट है अधिकांस कीट सौसन करता है किस से तो बातक तंद्र की सहता से अगला पॉइंट है जमी हुई जील के अंदर मचली जीवित रह सकता है क्यों तलाओं के निकट पानी नहीं जमता है इसलिए अगला पॉइंट है जल से बाहर निकाल ली जाने पर मचलियां मर जाती है क्यों चुकि वे सांस नहीं ले पाती है फिर अगला पॉइंट है मचलियों में समानता स्वसन होता है इसके द्वारा गिल्स यानी गलफरों के तो सेव का फल इसलिए लाल होता है चुकि उसमें एंथोसाइनीन होता है तो एंथोसाइनीन के कारण सेव फल लाल होता है अगला पॉइंट है टमाटर में लाल रंग का कारण क्या है तो लाइकोपीन के कारण टमाटर का रंग लाल होता है फिर अगला पॉइंट है पपीते में पीले रंग का कारण क्या है तो ये कैरिका जैन्थिन के कारण पपीता का रंग पीला होता है हाल ही में हमारे बैग्यानिकों ने केले के पौधों की एक नई और भिन जाती की खोज किया है और इसकी लंबाई लगभग 11 मीटर तक हो जाती है और उसके फल तथा गूदा नारंगी रंग का होता है यह भारत के किस भाग में खोज जा गया है तो अंदमान और निकोबार दीप समू के आसपास फिर अगला पॉइंट है जीवित प्राणियों का वह समू जो एक ही एस्पेसिस से संबंदीत है तो क्या है कहां से है तो चीनी अमेर्की भारतिये तथा काली अफरिका यह जो प्राणी समू है वह क्या है एक ही एस्पेसिस से संबंदीत है चलिए अगला पॉइंट है खमीर एक उदाहरन है किसका कवक का अगला पॉइंट है यिस्ट और मस्रूम क्या है तो एक फफुंदी है फंगई है अगला point है रसेदार सब्जी में पडियोग होने वाला मसरूम होता है मसरूम क्या है? एक कवक है अगला point है कपास का परमुग घटक है क्या है तो सेलूलोज का अगला point है लाइकेन मिस्रित जीव है जो बने रहते हैं कवक एवं सैवाल से अगला पॉइंट है लाइकेन जो एक नग चटान पर भी पारिश थी कि अनुकरम को प्रारंब करने में सक्चम है बास्ता में सहजीवी साच चड़ जाए किसका सहजीवी साच चड़ यह है तो सयवाल और कब कोंका अगला पॉइंट है नेस का पीन पराप्त होता है किस से पोस्टा यानि कॉफी से अगला पॉइंट है पोस्टा यानि पॉपी से ठीक नोट कॉफी पॉपी अगला point है हेरोईन पराप्त होता है अफिम पोस्ता से फिर अगला point है मार्फिन पराप्त होता है किस से फल से फिर अगला point है अफिम पराप्त किया जाता है बिना पके फल के लाइटेक्स से फिर अगला point है अफीम पोस्ता प्राप्त होता है किसे पाउधों के अधपके फल से फिर अगला और अंतीम point है इस chapter का अफीम का मुख अभियब है तो अफीम का मुख अभियब क्या होता है? मौडफीन होता है दोस्तों ये था मेरा घटना चक्र जीयास pointer का जो वर्गी किरन मकला classification ससंबंधित whole and soul पूरा का पूला आप भी इसमें aid करिए और लगे रहिए जब तक कि आप सफन्नों हो जाएं इन्हीं सभी सुबकामनों के साथ आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद